नमस्ते, मेरा नाम उमेश है और Umesh Talks यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि बिहार और महाराष्ट्र के लिए जो भी जीडीएस का पोस्ट होता है, यानी कि जो ग्रामीण डाक सेवक होते हैं, उसमें अलग अलग पोस्ट रखा गया है। उसके लिए जो है फॉर्म मैंने आपको फिलअप करके बताया था, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि आप किस तरह से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आप में से बहुत सारे लोगों का वहाँ पे कमेंट आया है, कुछ लोग मतलब जानना चाहें कि आखिर ये पोस्ट क्या होता है, इसमें काम क्या करना होता है, यानी कि इसका Job Profile क्या होता है। साथ ही साथ इसका जो मतलब सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है कि इसका जो है सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है, किस तरह से जो है इसमें लोगों का सिलेक्शन होता है, किस तरह से जॉब होता है, क्या इसमें एग्जाम होता है कि नहीं होता है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे कुछ नोट करके रखा है, उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। जैसे कि इसमें जो है क्या सैलरी मिलता है, मतलब किस तरह से हमें सैलरी मिलेगा, किस तरह से क्या करना होगा। साथ ही साथ इसका जो है कटअप कितना जा सकता है, मतलब जो प्रीवियस साल का कटअप था वो कितना था और इसमें जो है कटअप कितना जा सकता है और किसको अप्लाई करना चाहिए और किसको अप्लाई नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ इसका ऑनलाइन अप्लाई करने का लास्ट डेट क्या है और इसमें जो है कौन अप्लाई कर सकता है, सारा चीज़ जो इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए और वीडियो को दूर तक पहुंचाने के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसमें जो है Job Profile क्या है। तो जो ग्रामीण डाक सेवक है इसमें जो है तीन तरह का पोस्ट आता है। आइए आपको हम कंप्यूटर पर दिखाते हैं कि इसमें कौन कौन सा पोस्ट आता है और कौन से पोस्ट का अकॉर्डिंग जो है आपको कौन सा काम करना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहला जो पोस्ट है ब्रांच पोस्ट मास्टर का है, जिसमें देख सकते हैं कि आपका जो पोस्ट ऑफिस होगा उसमें जो है सारा काम आपको करना होगा, यानी कि लैपटॉप और डेस्कटॉप से या फिर स्मार्टफोन से जो है सारा आपको मैनेजमेंट करना होगा। साथ ही साथ किसी भी तरह का पोस्टल फैसिलिटी होता है उसका भी मैनेजमेंट आपको करना होगा। और किसी भी तरह का ट्रांजैक्शन है, जैसे कि मान लीजिए post payment post payment bank का जो ट्रांजैक्शन होता है उसको भी आपको यहाँ पे करना होगा। और विलेज के लोगों को जो है ये मतलब सारा जो मतलब फैसिलिटी है आपको प्रोवाइड करना होगा, जो भी ग्राम पंचायत के अकॉर्डिंग यहाँ पे पोस्ट ऑफिस बनाए जाते हैं, तो वहाँ पे जो है आपको काम करना होगा। और मतलब जैसे कि आप सभी को पता ही होगा आपके आसपास में बहुत सारे जो पोस्ट ऑफिस होता है वो होते ही है, वहाँ पे जो भी काम किए जाते हैं वही काम जो है आपको करना होगा। दूसरा यहाँ पे पोस्ट देख सकते हैं कि असिस्टेंट पोस्ट मास्टर का है, जो कि मतलब उससे छोटा पोस्ट होता है, ये भी मतलब सेम वही काम है, जो भी पोस्ट मास्टर का काम होता है उसी का अंतर्गत जो है आपको काम करना होगा। नीचे आएंगे तो देख सकते हैं कि डाक सेवक का है, ठीक है। डाक सेवक में क्या होता है कि आपको जो है मतलब स्टाम्प ड्यूटी, स्टेंट्री का काम होता है या फिर जो भी मतलब मेल ड्यूटी का काम होता है वो सब आपको करना होगा। यानी कि मान लीजिए किसी से कहीं से कुछ भी आता है तो उसको पहुंचाने का काम हो गया, या फिर किसी भी तरह का सुपरवाइजन करना है, या फिर किसी भी तरह का मेल सर्विस को आपको देखना है, तो सारा काम जो है आपके अंदर आता है। तो इसमें जो है तीन ही पोस्ट होता है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको बताया कि इसमें जो है तीन पोस्ट रखा गया है, पहला है यहाँ पे ब्रांच पोस्ट मास्टर, जिसके रिगार्डिंग मैंने आपको जानकारी दी है। दूसरा है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और तीसरा है यहाँ पे ग्रामीण डाक सेवक, जो कि मतलब डाक सेवक होते हैं। तो इस तरह के जो है पोस्ट होता है, आपको मतलब विलेज में ही रह के काम करना होता है। जो भी यहाँ पे छोटा मोटा जो पोस्ट ऑफिस बनाया जाता है आपके विलेज में, जैसे कि आपके आसपास में होगा ही, वही काम जो है आपको करना होगा। जो भी पोस्टल का मतलब मैनेजमेंट होता है वो आपको संभालना पड़ेगा। तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि आखिर जो है इसका Job Profile क्या होता है। अब नेक्स्ट है यहाँ पर कि इसका जो है सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरह से होगा। जैसे कि मान लीजिए हम अप्लाई करते हैं तो हमारा जो है जॉब इसमें किस तरह से होगा। तो हम सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ बताया गया है कि इसमें जो है किसी भी तरह का इंटरव्यू एग्जाम नहीं होगा, ठीक है। इसमें किसी भी तरह का इंटरव्यू एग्जाम नहीं लिया जाएगा। इसमें होगा क्या, आपका जो भी टेंथ का मार्क्स है, यानी कि आपने टेंथ पे अप्लाई किया हुआ है तो टेंथ में आपने जो भी मार्क्स लेकर आया है उसी के अकॉर्डिंग जो है इसमें मेरिट बनाया जाता है। कहने का मतलब कि मान लीजिए बहुत सारे लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे, जैसे कि पोस्ट आई थिंक उन्नीस सौ चालीस पोस्ट है, तो इसके रिगार्डिंग जो है बहुत सारे लोग अप्लाई करेंगे। तो जिनका सबसे ज़्यादा मार्क्स होगा टेंथ में उन्हीं का जो है पहले सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद देखा जाएगा कि इसके बाद कौन आता है, उसके बाद कौन आता है। तो ऐसे मतलब करके जितने भी पोस्ट है उसने पोस्ट पे यहाँ पे बहाली कर ली जाएगी और नीचे जितने भी लोग बच जाएंगे उनको जो है यहाँ पे छोड़ दिया जाएगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसमें हमें कितना पैसा मिल सकता है, यानी कि सैलरी हमें कितना मिल सकता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि बताया गया है कि सैलरी के रिगार्डिंग बताया गया है कि अगर यहाँ पे चार घंटा आप काम करते हैं, जैसे देख सकते हैं कि चार घंटा काम करते हैं, तो अगर आप ब्रांच पोस्ट मास्टर के पद पर काम करते हैं तो आपको जो है बारह हज़ार रुपये दिया जाएगा। उसके एक्स्ट्रा भी आप कमाई कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे कमाई का जरिया होता है। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर यहाँ पे पाँच घंटा तक आप काम करते हैं तो आपको जो है चौदह हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा। वही असिस्टेंस ब्रांच पोस्ट मास्टर या फिर डाक सेवक के पोस्ट पे आप काम करते हैं तो आपको जो है चार घंटा के लिए दस हज़ार और यहाँ पे देख सकते हैं कि पाँच घंटा के लिए जो है आपको बारह हज़ार रुपये यहाँ पे दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको जो है यहाँ पे पता लग गया होगा कि आखिर इसमें जो है कितना सैलरी दिया जाएगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसका कटअप कितना जा सकता है और पिछले साल जो है इसका कटअप कितना गया था, क्योंकि मान लीजिए आप फालतू में ऐसे अप्लाई करेंगे तो कोई फ़ायदा तो होगा नहीं। जैसे कि मान लीजिए आपका मार्क्स कम है, अप्लाई करेंगे तो आपका जो पैसा ही बर्बाद होगा। जैसे कि मान लीजिए ओबीसी जनरल से आप आते होंगे तो आपको जो है सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। आप एस सी से आते हैं या फिर महिला है तो उसमें पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि इसमें जो है कितना कटअप जा सकता है, उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको अप्लाई करना है। ऐसे फालतू में अप्लाई करने से कोई आपको फ़ायदा नहीं होगा। तो पिछले साल का हम कटअप देखें तो यहाँ पे जो है नाइनटीन के ऊपर ही गया है, यानी कि नब्बे परसेंट से ऊपर ही कटअप यहाँ पे गया हुआ है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आपका अस्सी पचासी परसेंट या फिर सत्तर पचहत्तर परसेंट है तो आई थिंक आपका इसमें जॉब नहीं हो पाएगा। फिर भी अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, एक लक है, हो सकता है कि कटअप नीचे भी आ जाए, लेकिन प्रीवियस साल जो कटअप गया था वो जो है नाइनटीन के ऊपर ही गया था। जो विकलांग भी थे उनका भी नाइनटीन का ऊपर ही यहाँ पे जो है कटअप गया था, यानी कि नब्बे के ऊपर ही कटअप यहाँ पे गया था, जो कि आपका टेंथ का मार्कशीट में होता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको पता चल गया होगा कि इसमें जो है कटअप कितना जा सकता है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसका जो है लास्ट डेट कब तक रखा गया है, यानी कि फॉर्म को आप कब तक फिलअप कर सकते हैं। तो उसके रिगार्डिंग आपको जानकारी दे देते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे कंप्यूटर के स्क्रीन पर आपको बताया गया है कि इसका जो लास्ट डेट है छब्बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक रखा गया है, यानी कि छब्बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले जो है आप इसमें फॉर्म ऑनलाइन फिलअप कर सकते हैं, आपको कोई भी मतलब दिक्कत नहीं होगा। उम्मीद करते हैं कि आपको पता चल गया होगा कि इसका जो है लास्ट डेट कब तक रखा गया है। अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसमें कौन अप्लाई कर सकता है और कौन अप्लाई नहीं कर सकता है। दोस्तों आपको हम बता देंगे, देखिए आप कहीं से भी दसवीं पास किए हुए हैं तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका ज़्यादा मार्क्स रहेगा तो बेहतर रहेगा कि आपका जो है मेरिट बन जाएगा। साथ ही साथ इसमें थोड़ा बहुत कंप्यूटर का नॉलेज मतलब मांगा गया है, होगा तभी अच्छा है, नहीं होगा तभी अच्छा है, कोई बात नहीं है। मतलब कंप्यूटर का जो कोर्स है वो नेसेसरी नहीं है, लेकिन आपको जो है कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि कंप्यूटर पे आपको काम करना पड़ सकता है। साथ ही साथ मतलब कोई भी अप्लाई कर सकता है, जो भी यहाँ पे इच्छुक है, टेंथ पास कर गया है अप्लाई कर सकता है। जिसका उम्र अठारह से लेकर चालीस के बीच में है वो जो है अप्लाई कर सकता है, वो चाहे मेल हो या फिर फीमेल हो अप्लाई कर सकता है। आपको हम बता दें कि यहाँ पे जो आपका मार्क्स है उसी का अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे मेरिट बनाया जाता है। तो अपना मार्क्स देख लेंगे कि आपका जो है मार्क्स कितना है मैट्रिक में, उसी का अकॉर्डिंग जो है आपको अप्लाई करना है, तो हो सकता है कि आपका जो है सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपका जो भी डाउट था, जो भी आप कमेंट करके पूछ रहे थे, उसका आपको आंसर मिल गया होगा। फिर भी आपके मन में किसी भी तरह का क्वेश्चन होगा जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, रिप्लाई करने की पूरी कोशिश की जाएगी। तब तक ले वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।